नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर।
Devesh sharma, इस नाम से आप लोग परिचित होंगे, राजस्थान के रहने वाले हैं। राजस्थान शिक्षक भर्ती पर जो वहाँ पर विज्ञापन निकला हुआ था, उसमें B.Ed को सम्मिलित कराने के लिए ये वहाँ पर केस डाले हुए थे और हाई कोर्ट से लड़ते हुए सुप्रीम कोर्ट तक गए थे और 11 अगस्त को B.Ed वर्सेस BSTC या कह लें BTC या डीएलएड, उसका जजमेंट आया था, जिसमें 2018 28 जून का जो NCTE का गजट था उसे रद्द कर दिया गया था। उसके बाद से ये नाम काफ़ी चर्चा में है, Devesh sharma. तो गजट रद्द हो जाने के बाद सभी लोगों में जिज्ञासा बनी हुई है कि आगे क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है, NCTE क्या कर रही है, केंद्र सरकार क्या कर रही है, देवेश जी क्या कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि Devesh sharma जी जो बस बस बैठ गए हैं। हमने हमेशा कहा है कि जब भी कोई कोर्ट जाता है, जीतने वाला चाहे जो हो, लेकिन हारने वाला हार नहीं मानता है और आगे बढ़ता जाता है, भले ही सफलता मिले न मिले, उम्मीद हो न हो, लेकिन वो अपना प्रयास करता ही है। तो Devesh sharma जी भी शांत नहीं बैठे हुए हैं, वो फिर से गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट और उन्होंने एक जो है पुनर्विचार करने के लिए याचिका डाली हुई है। तो ये आपके सामने है, सुप्रीम कोर्ट में उनका पुनर्विचार डाला जा चुका है। इसको हम जूम करके आपको दिखा देते हैं। ये आप देख सकते हैं, डायरी नंबर यहाँ लिखा हुआ है और ये 2023 सन है। जब भी आप कोई केस सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करते हैं, सबसे पहले डायरी नंबर मिलता है। यहाँ पर लिखा हुआ है Devesh Sharma versus Union of India. ये हमने सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से जा कर के निकाला है, आप भी जा कर के सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से निकाल सकते हैं। अभी हम आपको प्रोसेस भी बता देंगे। तो यहाँ डायरी नंबर, ये डायरी नंबर हो गया, कब फाइल किया गया 2/9/2023 को, और स्टेटस इसका पेंडिंग है। ठीक है, तो 2/9/2023 को ये डाला गया है और यहाँ पर डायरी नंबर लिखा हुआ है, वही डायरी नंबर जो ऊपर लिखा है वही नीचे। केस नंबर अभी नहीं मिला है, यहाँ आप देख सकते हैं केस नंबर में नंबर नहीं लिखा हुआ है। पिटिशनर हैं Devesh Sharma and others, respondents हैं यूनियन ऑफ इंडिया, और जो एडवोकेट हैं इनके नेहा राठी जी हैं। इनमें से जो भी डिटेल्स हैं आप यहाँ देख करके आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर ये डिटेल भर करके वहाँ पर चेक कर सकते हैं। कोई भी केस कहीं पर कोई चल रहा होता है उसे अपनी आंखों से जो है देखा कीजिए, खोल करके। कोई कुछ भी कह देता है बात न मान लिया कीजिए, जब तो अपनी आंखों से न देख लिया कीजिए। चलिए आपको ले चलते हैं सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट पर, कैसे जाना है, क्या करना है, वो सारी चीज़ें बताते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल में आप खोल लीजिएगा गूगल या लैपटॉप कंप्यूटर जो भी आपके पास होगा, और गूगल में लिखिएगा सुप्रीम कोर्ट। जैसे ही हम टाइप करते हैं सुप्रीम कोर्ट, एस यू पी हमने तीन ही लेटर लिखे हैं, तभी ऊपर आ गया है सुप्रीम कोर्ट, उसके नीचे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। किसी पर आप क्लिक कर दीजिए, हम सुप्रीम कोर्ट पर क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पर हमने क्लिक किया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट खुल करके आपके सामने आ जाएगी। आप अपने मोबाइल में भी खोल करके चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर सारा डिटेल दिया हुआ है, सब कुछ आपको जो भी चेक करना है उससे संबंधित बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर डिटेल हैं। हम लोगों को केस का स्टेटस जानना है तो आप गूगल में डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। इस तरह से आप लिख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट केस स्टेटस और ये सर्च करते ही केस स्टेटस आ जाएगा। इस पर आप क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप क्लिक करेंगे स्टेटस के लिए आ जाएगा। डायरी नंबर से भी आप देखिए यहाँ पर दिया हुआ है डायरी नंबर, इससे भी आप चेक कर सकते हैं। केस नंबर आपके पास है तो केस नंबर से चेक कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है आपके पास, पार्टी का नाम है उससे भी सर्च कर सकते हैं। A O R advocate on record, इससे भी आप चेक कर सकते हैं कौन सा कोर्ट है और और कुछ डिटेल आपके पास है उससे भी सर्च कर सकते हैं। तो हमारे पास डायरी नंबर है, वो डायरी नंबर यहाँ भरेंगे, कौन सा ईयर है वो ईयर भर देंगे। तो आपको डायरी नंबर याद होगा, वो डायरी नंबर चलिए यहाँ भरते हैं। डायरी नंबर था छत्तीस तीन सौ इक्कीस, three six three two one, year था दो हज़ार तेईस। इसको जैसे ही भर करके यहाँ पर कैप्चा भरना होगा, कैप्चा भरना अनिवार्य होता है। तो सेवन फाइव जीरो जीरो ये हमने कैप्चा भर दिया है। अब हम लोग सबमिट करेंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे ये खुल करके आ गया है। आप देख सकते हैं diary number Devesh Sharma versus Union of India कब फाइल किया गया है, यहाँ पर डेट लिखा हुआ है दो नौ दो हज़ार तेईस। स्टेटस इसका पेंडिंग है। Devesh sharma वर्स और versus Union of India, advocate हैं नेहा राठी। ये आप देख सकते हैं। इस तरह से आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर कोई भी जजमेंट या कुछ भी अपडेट ले सकते हैं। आपको गूगल में जाना है, गूगल में टाइप करके सर्च करना है और सर्च करके जो डिटेल मांगे जाए वो दे देना है। तो इस हाँ, Devesh sharma जी ने रिव्यू डाला हुआ है पुनर्विचार के लिए, पुनर्विचार याचिका बोलते हैं इसे, और उसका स्टेटस आप लगातार देखते रहिएगा। वैसे इसमें होना कुछ नहीं है, हाई कोर्ट से मैटर होकर के तब सुप्रीम कोर्ट गया है, सुप्रीम कोर्ट में लगातार सुनवाई होने के बाद तब जजमेंट आया है और पुनर्विचार में कुछ होता नहीं है, वही जजमेंट जो रहता है वही एज it is बना रहता है, होता कुछ भी नहीं है। आप अब देखते रहिएगा अपडेट, इसमें होगा कुछ नहीं, कोर्ट का काम खत्म हो गया है, लेकिन प्रक्रिया बनी हुई है तो आप जा सकते हैं, कर सकते हैं। देवेश जी गए हुए हैं। इसके बारे में आपका क्या विचार है आप अपना कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको लगता है इसमें क्या हो सकता है। मेरे विचार से एक परसेंट भी कुछ भी बदलाव नहीं करेगा सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट एक दिन नहीं लंबी सुनवाई करके तब जजमेंट देता है और यूं ही जजमेंट नहीं बदलते हैं, रीजन दिखाना पड़ता है, बहुत सारे फैक्ट होते हैं। और जब हाई कोर्ट ने इतनी सुनवाई की, सुप्रीम कोर्ट ने इतने दिन सुनवाई की, सारे डिटेल सामने आए और उसके बाद जजमेंट आया, तो क्यों सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट बदलेगा? तो मेरे विचार से तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट नहीं बदलने वाला। अब केंद्र सरकार को ही सब कुछ करना है। आप लोग अपने विचार कमेंट में बताइएगा कि आप क्या इसके बारे में विचार रखते हैं। इसी तरीके से आप अगर सर्च करना चाहें, शिक्षा मित्र मैटर 2017 में जजमेंट आया था, वो भी यहाँ पर आपके पास diary number, case number, party name, you are कुछ भी है, कोई भी डिटेल डाल के आप सर्च कर सकते हैं। इसके पहले जजमेंट आया है सुप्रीम कोर्ट से B.Ed टेट 2011 का, अभी जजमेंट आया है बिहार मैटर में, अभी इसके पहले छत्तीसगढ़ मैटर में, कुछ भी किसी का भी आप डिटेल यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। किसी भी कोर्ट ऑर्डर का आपको जाना है, डिटेल भरना है और कर सकते हैं। और भारत के किसी भी कोर्ट का कोई भी डिटेल लेना हो, आप उसके कोर्ट की साइट को खोल करके सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है, आप सारा डिटेल देख सकते हैं कि क्या चल रहा है वर्तमान में, प्रेजेंट टाइम में। सबकी वेबसाइट बनी हुई है, सुप्रीम कोर्ट का भी, हर हाई कोर्ट का भी बना हुआ है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के भी सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं। इसी तरीके से सब जगह होता है। आप किसी भी केस का घर बैठे जानकारी किसी भी कोर्ट में जो भी जहां चल रहा है अपडेट ले सकते हैं। तो ठीक है, आज ये Devesh sharma जी के बारे में था कि वो आगे क्या कर रहे हैं B.Ed वर्सेस BSTC में। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। आप लोग ये डिटेल सारे शेयर कर दीजिए, हर किसी से वीडियो को शेयर कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक जानकारी पहुंचाते रहिए, हेल्प कीजिए पहुंचाने में। चलिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल को अगर नहीं दबाए हैं तो दबा दीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलने लगेगा। और वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर किया कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।